हेलो दोस्तों, चलिए आज के क्लास में हम लोग जो है टेक्नोलॉजी ऑफ Inorganic chemicals के एक अलग इंडस्ट्री के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का इंडस्ट्री जैसा कि आप लोग देख रहे हैं chlor-alkali industry है। chlor-alkali industry में हम लोग जो है कुछ ऐसे फर्टिलाइजर हैं उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे, जैसे कि soda ash हो गया आपका, कास्टिक सोडा हो गया, ये सारे हम लोग पढ़ेंगे। तो ये लेक्चर उन स्टूडेंट के लिए है जो डिप्लोमा से Chemical Engineering कर रहे हैं। हम लोग का सब्जेक्ट चल रहा है टेक्नोलॉजी ऑफ Inorganic chemicals, ठीक है। कुछ ब्लीचिंग हो रहा है, चलिए यह है हम लोग का chlor-alkali industry. Chlor-alkali industry में हम लोग जो है soda ash देखेंगे, कास्टिक सोडा देखेंगे और क्लोरीन। ये मुख्य रूप से इन तीन को हम लोग कवर करेंगे chlor-alkali industry में। कैसे फर्टिलाइजर में soda ash को बनाया जाता है, किस प्रकार फर्टिलाइजर में कास्टिक सोडा को बनाया जाता है, क्लोरीन गैस किस प्रकार बनता है फर्टिलाइजर में, ये तीन के बारे में हम लोग इसमें डिटेल में चर्चा करेंगे। आज के क्लास में हम लोग समझेंगे कि soda ash को फर्टिलाइजर में किस तरह बनाया जाता है। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं production of soda ash by Solvay process. हम लोग solvay process के द्वारा soda ash को बनाएंगे। Chemical Engineering के लिए लेक्चर है जो टेक्नोलॉजी ऑफ Inorganic chemicals हम लोग कर रहे हैं। तो हम लोग बात करते हैं soda ash के फिजिकल प्रॉपर्टीज की। तो इसका melting point, sorry molecular weight जो होता है 106 होता है। मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो 851 होता है। और इसका बॉइलिंग पॉइंट की बात करें तो ये बॉयल नहीं करता है। जैसे ही आप इसको टेम्परेचर, टेम्परेचर दोगे तो ये डिकम्पोज हो जाएगा। डिकम्पोज होने का मतलब ये पिघल जाएगा, ठीक है। जनरली बॉयल कब करता है, जैसे आपका ये वाटर है ना, इस वाटर को आप जैसे ही टेम्परेचर दोगे, हीट करोगे तो ये वाटर क्या होने लगेगा, बॉयल करने लगेगा। लेकिन soda ash जो है, ये आपका soda ash है, इसको जैसे ही आप टेम्परेचर दोगे तो ये बॉयल नहीं करेगा, ये मेल्ट कर जाएगा, डिकम्पोज मतलब पिघल जाएगा। और ये वाटर में कम्प्लीटली सोलूबल होता है। ग्रेड की बात करें तो ये 99% सोडियम कार्बोनेट और इसमें 58% sodium oxide as a light होता है, जिसका डेंसिटी 1.86 है। इसे हम लोग वॉशिंग सोडा जो है Na2, अगर उसमें वाटर का amount 10 molecules of water present रहे तो यही soda ash जो होता है वॉशिंग सोडा में कन्वर्ट हो जाता है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं chemical reaction and raw materials की बात करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग soda ash का फार्मूला की बात करें तो इसका फार्मूला होता है N A two C O three. अब chemical reaction में हम लोग बात करते हैं। देखिए एग्जाम में आपको इतने सारे रिएक्शन याद नहीं रहेगा, ठीक है। तो आप लोग क्या करेंगे ना, इसके जगह पे ये सारा रिएक्शन लिखने की जरूरी नहीं है। यदि आप लिख पाते हैं तो वेल एंड गुड, यदि नहीं लिख पाते हैं तो आप लोग जो है एक रिएक्शन को ये सिर्फ लिख सकते हैं कि जब कैल्शियम कार्बोनेट की अभिक्रिया सोडियम क्लोराइड के साथ कराई जाती है तो परिणाम स्वरूप हमें soda ash और बाय प्रोडक्ट के रूप में कैल्शियम क्लोराइड मिलता है।
अब देखिए कैल्शियम क्लोराइड का भी एक अपना अलग ही रुतबा है। जब आप कैल्शियम क्लोराइड को वाटर में डालोगे ना तो वहाँ पे एक जो थर्मिक रिएक्शन होता है वहाँ से हीट रिलीज होगा और वो वाटर जो है सेलिन वाटर बन जाएगा। कहने का मतलब है यदि आपको ब्राइन बनाना हो, ब्राइन, तो उसमें आप water plus C A C L two को ऐड कर सकते हो, नहीं ये ब्राइन बन जाएगा। और ये रिएक्शन एक्सोथर्मिक होता है, इसको कूल होने के लिए कुछ टाइम के लिए आपको छोड़ना पड़ेगा। और इसका यूज जन ज़्यादातर आपका ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री में किया जाता है ब्राइन का यूज, ठीक है। ऑयल एंड गैस इंडस्ट्री में जो मड इंजीनियर होता है ना वो इसका यूज करते हैं और हम लोग इसका यूज बहुत करते हैं ब्राइन का, कैल्शियम क्लोराइड से बनाते हैं हम लोग, ठीक है। यदि इस रिएक्शन की बात करें तो ये रिएक्शन देखिए इतना स्टेप में कंप्लीट होता है और ये सारे रिएक्शन जो आपके प्रोसेस डिस्क्रिप्शन में आने वाले हैं। तो जब प्रोसेस डिस्क्रिप्शन में जो जो रिएक्शन आएगा मैं वहाँ पे हर एक रिएक्शन को अच्छा से एक्सप्लेन करके बताऊंगा। raw material की बात करें तो इसमें आपका solvay process में एक साल्ट लेना पड़ेगा, ब्राइन कोल हो गया, लाइमस्टोन हो गया, नहीं साल्ट का यूज मतलब ब्राइन को बनाने के लिए किया जाता है, सबको पता है सर ब्राइन कैसे क्या होता है, तो वाटर और साल्ट का जो सोल्यूशन है वही ब्राइन कहलाता है। बाकी ये सब पढ़ लीजिएगा, नहीं इसमें ज़्यादा कुछ है ही नहीं। चलिए अब मेन थिंग पे हम लोग आते हैं, फ्लो डायग्राम। ये आपका फ्लो डायग्राम है, ओवरऑल आपका इंडस्ट्री है, इसमें हम लोग समझेंगे नहीं। अब आराम से एकदम दिल थाम के रहिए, पाँच से छः मिनट लगेगा, मैं पूरा प्रोसेस डिस्क्रिप्शन को अच्छे से एक्सप्लेन करके आपको समझाऊंगा, ठीक है। इसमें देखिए सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, प्यूरिफाइड ब्राइन सॉल्यूशन बनाते हैं। ब्राइन कैसे बनाया जाता है सबको पता है सर, ब्राइन कैसे बनाया जाता है सबको पता है, ठीक है। यहाँ पे प्यूरिफाइड ब्राइन सॉल्यूशन बनाया जाता है जिसे हम लोग एमोनिएशन टावर में डालते हैं। अब एमोनिएशन टावर में देखिए इसके अलावा ब्राइन के अलावा क्या क्या आता है, नहीं एमोनिएशन टावर में ब्राइन के अलावा देखिए यहाँ से आपका free N H three steel से जो है और ये अमोनिया है, यहाँ से आपको अमोनिया मिल रहा है। क्या मिल रहा है? अमोनिया, एन एच थ्री। ये अमोनिया को रिसाइकल कर लिया जाता है। इस ऑपरेशन के दौरान जो अमोनिया बनता है ना उसको वापस रिकवर करके स्टोरेज टैंक है अमोनिया का, इसमें डाल दिया जाता है। ड्यूरिंग रिएक्शन फिर से वापस इसी अमोनिया को हम लोग यूज करते हैं। अब देखिए इसमें अमोनिया का यूज यहाँ पे किया जा रहा है, ठीक है, रिसाइकल अमोनिया होता है। यहाँ से हम लोग ब्राइन डालते हैं और यहाँ से स्टोरेज टैंक से अमोनिया लेके एमोनिएशन टावर में डालते हैं। तो यहाँ पे मेरे दोस्त दो रिएक्शन होता है इस एमोनिएशन टावर में आपका दो रिएक्शन होता है। पहला रिएक्शन क्या होता है ना, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो होता है, ये एफ, देखिए रिएक्शन पकड़िए, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है इसमें ओ OH से रिएक्शन करता है तो आपको मिलता है H C O three minus, ठीक है। और एक रिएक्शन क्या होता है, देखिए चूंकि हम लोगों ने यहाँ से क्या भेजा है मेरे दोस्त, अमोनिया को भेजा है, तो ये अमोनिया जो होता है ना मेरे भाई, एकदम आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं है, ये अमोनिया मेरे दोस्त गैसियस फॉर्म में रहता है, ठीक है। ये अमोनिया जो होता है ये ब्राइन है, ब्राइन में वाटर प्रेजेंट रहता है मेरे दोस्त। क्या करता है ना एन एच थ्री ये आपका वाटर से रिएक्शन करके अमोनियम हाइड्रोक्साइड बना लेता है, N H four O H minus, ठीक है, ये बनता है। तो यहाँ से आपका ये दोनों प्रोडक्ट जो है बाहर निकलता है, ठीक। अब यहाँ से देखिए ये बाहर निकल के ये फिर यहाँ से आपका कहाँ जाएगा, ये जाएगा कार्बोनेटिंग टावर में। अब कार्बोनेटिंग टावर को एकदम अच्छा से समझिए। कार्बोनेटिंग टावर में देखिए एक अमोनिएशन टावर का जो डिस्चार्ज जो प्रोडक्ट मिला है वो गया है, मतलब H C O three minus N H four O H minus, ये दोनों यहाँ से एंट्री मार रहा है कार्बोनेटिंग टावर में, ठीक है। और मेरे दोस्त ये इस कार्बोनेटिंग टावर में यदि आप अच्छा से देखेंगे तो ये देखिए ये लाइन जो यहाँ से ये लाइन जो जा रहा है ना, ये इस प्रकार ऐसे करके गया है, इधर से एंट्री मारा है, ठीक है। तो मेरे दोस्त एक ये सारा चीज तो है ही, और इसमें एक अलग जा रहा है क्या, कार्बन डाइऑक्साइड इस रिएक्शन में भाग ले रहा है मेरे दोस्त। तो यहाँ पे हम लोग जो है ना लाइम क्लीन का यूज किया जाता है। लाइम क्लीन कुछ नहीं है, एक प्रकार का उसमें भट्टी होता है। और यहाँ पे जो है ना लाइम क्लीन में दो रिएक्शन होता है, क्या इधर से एक कार्बन को भेजा जाता है और ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करके कार्बन डाइऑक्साइड गैस को प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और मेरे दोस्त यदि इसका बात करें, और ये क्या है ना, इसका एक और रिएक्शन जो मशहूर है C A C O three plus, sorry C A C O three को इसमें हीट देके इसको ब्रेक कर लिया जाता है, किसमें, C A O plus C O two, ठीक है। ये देखिए ये दो रिएक्शन इसमें होता है लाइम क्लीन में। लाइम क्लीन में दो रिएक्शन, पहला तो कार्बन और ऑक्सीजन रिएक्शन कर लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड प्रोसेस करता है, और कैल्शियम कार्बोनेट को जाए या आप हीट दे दीजिए इसमें, उसमें भट्टी है तो यहाँ इसको ब्रेक किया जाता है, इतना ज़्यादा उसमें दिया जाता है कि ये ब्रेक हो जाता है कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड गैस में। मतलब इस अभिक्रिया में हमको जब जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस की जरूरी पड़ेगी तो हम लोग लाइम क्लीन में आएंगे। लाइम क्लीन में जैसे ही हम लोग आएंगे, यहाँ इसका काम क्या है, लाइम क्लीन का काम है कार्बन डाइऑक्साइड गैस को प्रोवाइड करना। तो लाइम क्लीन से कार्बन डाइऑक्साइड गैस मिलता है हमको ना। इस कार्बन डाइऑक्साइड गैस को देखिए यहाँ से चील करके, यहाँ चूंकि यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा हीट रहता है ना, तो गर्म रहता है ये गैस, यहाँ पे वाटर चिलर में इसको ठंडा करके जो है कार्बोनेटिंग टावर में भेजा जाता है। और कार्बोनेटिंग टावर में भी हीट ज़्यादा मात्रा में रहता है, तो इसको कूलिंग करने के लिए यहाँ से इसको इसमें कूल करने के लिए यहाँ पे लाया जाता है। दोस्त इस कार्बोनेटिंग टावर का जो हाइट की बात करेंगे, इसका हाइट जो होता है 22 से 25 मीटर तक की इसका हाइट होता है। और इसकी डायामीटर की बात करें तो कार्बोनेटिंग टावर का डायामीटर 1.8 से 2.5 मीटर तक होता है। इस कार्बोनेटिंग टावर का यूज सिर्फ और सिर्फ क्लीनिंग पर्पस के लिए यूज किया जाता है। इसका कार्बोनेटिंग टावर में क्लीनिंग पर्पस के लिए इसका यूज किया जाता है। और मेरे दोस्त यहाँ पे भी रिएक्शन होता है, कार्बोनेटिंग टावर में भी कुछ रिएक्शंस होते हैं। तो आपका रिएक्शन क्या यहाँ पे सबको पता है, क्या पता है सर? यहाँ से देखिए N H four plus O H, ये कार्बोनेटिंग टावर में एंट्री मारा है ना, इसमें ये ओ एच माइनस जो है वो टूट जाता है। टूटता कैसे है? आप जो है लाइम क्लीन से इसमें सी ओ टू डाल रहे हो और उधर से ओ एच तो पहले से था ही, ये दोनों आपस में रिएक्शन कर लेते हैं मेरे दोस्त, और रिएक्शन करके बना लेते हैं H C O three minus. ठीक है, ये हो गया एक रिएक्शन। इसमें इसके अलावा भी और रिएक्शन होता है। इसमें आप देखिए C O two plus H two, water से सी ओ टू भी रिएक्शन कर लेता है, नहीं, और ये सारे रिएक्शन रिवर्सेबल रिएक्शन होते हैं। तो यहाँ से भी इसको मिलता है क्या, H C O three minus और साथ में प्लस एच प्लस यहाँ से लिबरेट होता है। इसके अलावा भी मेरे दोस्त इसमें एक और रिएक्शन होता है। ये सारा रिएक्शन कार्बोनेटिंग टावर का है। N A plus plus C L minus plus N H four plus. Sorry, मैं इस रिएक्शन को यहाँ नहीं यहाँ लिखता हूँ, यहाँ पे थोड़ा ज़्यादा जगह मिल रहा है हमको मेरे दोस्त। ये रिएक्शन है आपका कुछ इस प्रकार, N A plus plus C L minus plus N H four plus plus H C O three. नहीं तो ये बनता क्या है, प्रोडक्ट जो है आपका यहाँ से रिएक्शन कंप्लीट होने के बाद आपको मिलता है N H four plus C L minus, ये आपका एक्वस फॉर्म में मिलता है। ठीक है, इसके अतिरिक्त यहाँ पे N H C O three. अब देखिए यहाँ पे टोटल तीन रिएक्शन होते हैं कार्बोनेटिंग टावर में, नहीं, और कार्बोनेटिंग टावर का यूज किस लिए होता है सर? कार्बोनेटिंग टावर का यूज क्लीनिंग पर्पज से होता है। कार्बोनेटिंग टावर का हाइट बाईस से पच्चीस मीटर होता है, इसका डायमीटर वन पॉइंट एट से टू पॉइंट फाइव मीटर का होता है। इसमें पहला रिएक्शन क्या है, इसमें हम लोग लाइम क्लीन से सी ओ टू ऐड करते हैं और एमोनिशन टावर का डिस्चार्ज जो कि H C O three minus N H four O H minus है, और इसमें जो एक्सेस मात्रा में वाटर अगर हमने ऐड कर दिया तो थोड़ा मात्रा में इसमें वाटर भी कार्बोनेटिंग टावर में चला जाएगा। तो इसमें मुख्यतः रिएक्शन करता क्या है कि कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है अल्कोहल ओ एच माइनस से रिएक्शन करके H C O three minus बनाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड जो है इसके अलावा वाटर से भी रिएक्शन करता है। वाटर में किससे, वाटर को यदि आप ब्रेक करोगे ना तो ये एच प्लस एच माइनस में ब्रेक हो जाता है, मतलब सी ओ टू जो होता है वो एच माइनस वाटर के वाटर के मॉलिक्यूल्स में प्रेजेंट ओ एच माइनस से रिएक्शन करके H C O three minus देता है, और साथ में ये एच प्लस जो है लिबरेट हो जाता है, समझे, ऐसा सीन होता है। अब देखिए, और थर्ड रिएक्शन इसमें क्या होता है कि आपका sodium plus chloride plus ammonia N H four जो यहाँ से ब्रेक हुआ था ना एन एच फोर प्लस और साथ में एच सी ओ थ्री, ये सब आपस में रिएक्शन करके N H four C L minus और N H C O three sodium bicarbonate बनाते हैं। और सोडियम बाइकार्बोनेट इस रिएक्शन में जो प्रीसिपिटेट के रूप में बैठ जाता है। ठीक है, do you want to install the newest version of white board? No. क्या परेशान कर दिया हमको जी न्यू न्यू वर्जन इंस्टॉल करवा करवा के। फिर यहाँ से जो प्रोडक्ट मिलता है हमको, इसके प्रोडक्ट डिस्चार्ज को हम लोग ये ये मिलता है ना सोडियम क्लोराइड और साथ में एच सी ओ थ्री माइनस, ये सारा को भेजा जाता है मेरे दोस्त यहाँ से, इसके थ्रू यहाँ पे देखिए आराम से।
ये रोटरी फिल्टर में भेजा जाता है। अब इस रोटरी फिल्टर में जो भी आपका अमोनिया वाला पार्ट था ना, अमोनियम क्लोराइड, ये सारा अमोनियम क्लोराइड को वापस रिकवर कर लिया जाता है इस दोनों टैंक में, नहीं अमोनियम टैंक में। यहाँ से देखिए, जिस हमने यहाँ पे अमोनिया ऐड किया था ना, यहाँ से अमोनिया को क्या किया जाता है, रिकवर कर लिया जाता है। यहाँ से अमोनिया रिकवर हो गया, नहीं बाकी बचे प्रोडक्ट को भेजा जाता है कैल्सीनर में, कैल्सीनर में। और आप, आपको पता होगा कि हम जो बना रहे हैं वो हमारा क्या प्रोडक्ट है, N A two C O three, N A two C O three, नहीं यहाँ से हमको जो है ना प्रोडक्ट आपका जो है N A two C O three मिल जाता है। इसको हम लोग भेजते हैं इस कैल्सिनार में। कैल्सिनार का यूज कुछ नहीं होता है, बस ये एक ऐसा इक्विपमेंट है जहाँ पे आप जो है ना आप टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे, उसका टेम्परेचर इंक्रीज होगा और उस हद तक इंक्रीज करेगा कि वो डिकम्पोज ना कर जाए, समझ रहे, मैक्सिमम टेम्परेचर तक पहुंचा देगा लेकिन उसको डिकम्पोज होने नहीं देगा। यहाँ पे डिकम्पोज नहीं होता। और यहाँ पे एक और रिएक्शन अकर होता है जो आपका है, एकदम आराम से सुनिए, यहाँ पे जो रिएक्शन अकर होता है ना मेरे दोस्त, ये देखिए रिएक्शन मैं कहाँ लिखूँ, चलो एक पेज ले लेता हूँ, कैल्सिनार के रिएक्शन को लिखता हूँ मैं। ये आपका है सोडियम बाइकार्बोनेट, सॉरी ये रिएक्शन करता है कार्बन डाइऑक्साइड गैस में प्लस एच टू ओ, इतना मिलता है आपको, नहीं मतलब कैल्सिनार में आपको ये मिल जाएगा, ये आपका जो सोडियम बाइकार्बोनेट मिला था ना, ये देखिए इसमें कार्बोनेटिंग टावर में जो है आपको दो मिला था, एक अमोनियम क्लोराइड एक सोडियम बाइकार्बोनेट। अमोनियम क्लोराइड को कहाँ भेजा गया, ये अमोनियम स्टोरेज टैंक में वापस भेजा गया जहाँ से अमोनिया को रिकवर किया जाता है, ठीक है। अब बाकी क्या बच गया दोस्त, सोडियम बाइकार्बोनेट। सोडियम बाइकार्बोनेट को भेजा जाता है इस कैल्सिनार में, नहीं इस कैल्सिनार का क्या काम है, इस कैल्सिनार में इसको हीट दिया जाता है। जब इसको आप हीट दोगे ना तो ये उष्मा पाकर सोडियम बाइकार्बोनेट जो होता है ना टूट जाता है। किसमें टूटता है, सोडियम कार्बोनेट में। ये आपका मेन प्रोडक्ट है N A two C O three, और बाय प्रोडक्ट के रूप में फिर से यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर आपको मिल जाता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड वाटर जो है ये गैसेस फॉर्म में यहाँ से फ्यूल गैस के रूप में बाहर निकल जाता है। और चूंकि इसमें हम लोगों ने कैल्सिनार में क्या किया, हीट दिया है, ये हीट पाके बहुत गर्म रहता है। प्रोडक्ट आपको कैल्सिनार में मिल गया, सोडियम बाइकार्बोनेट जो है इसको हीट देके इसमें तोड़ के soda ash को बना दिया। soda ash को वापस वाटर कूलर में भेजा जाता है, यहाँ पे इसको ठंडा करके soda ash जो है पैक करके बैगिंग यूज कर लेता है, समझे, ये इसका यूज है। अब देखिए यहाँ पे जो है ना आपने यहाँ पे जो क्या डाला था, एन एच ये अमोनियम क्लोराइड डाला था ना, इसको रिकवर करने के लिए अमोनियम क्लोराइड से अमोनिया बनाने के लिए स्लैकर का यूज किया जाता है। स्लैकर में एक प्रकार का रिएक्शन होता है, इसमें क्या रिएक्शन होता है ना, इसमें लाइम को ऐड किया जाता है सी ए ओ, और इसके साथ में थोड़ा इसमें वाटर डाल दिया जाता है, जिसके बदौलत हमको जो है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड मिल जाता है। अब इस कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को हम लोग लाइम करते हैं। जब कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन आप N H four C L से करवा देंगे ना, यहाँ से आपको अमोनिया में वो फिल्टर करके अमोनिया दे देगा। जब भी आपको अमोनिया की जरूरी पड़ेगा तो ये कंबाइंड एन एच थ्री स्टील से यहाँ से आप अमोनिया ले सकते हैं, ठीक है। तो इस रिएक्शन को एक बार और दो मिनट का टाइम और दीजिए, फिर से इस प्रोसेस डिस्क्रिप्शन को देख लीजिए, पूरा क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले क्या करते हैं, प्यूरिफाइड ब्राइन सॉल्यूशन को हम लोग जो है अमोनिएशन टावर में ऐड करते हैं। इस और इस अमोनिएशन टावर में दो रिएक्शन होता है, एफ और ई, और इसके बाद आपको जो है यहाँ से जो प्रोडक्ट मिलता है उसको हम लोग जो है भेजते हैं कहाँ पे, कार्बोनेटिंग टावर में भेजते हैं। कार्बोनेटिंग टावर की हाइट जो है 22 से 25 मीटर तक की होती है और इसका डायमीटर 1.8 से 2.5 मीटर तक की होती है, ठीक है। इस कार्बोनेटिंग टावर में लाइम किलन किलिन से जो है आप कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लेते हैं। इसका रिएक्शन कार्बोनेटिंग टावर में करवाया जाता है और इस कार्बोनेटिंग टावर में आपको दो चीज़ मिलता है, नहीं ओवरऑल प्रोडक्ट आपको दो मिलते हैं, क्या, एक अमोनियम क्लोराइड और एक सोडियम बाइकार्बोनेट। यहाँ से दो प्रोडक्ट मिलता है, एक अमोनियम क्लोराइड और एक सोडियम बाइकार्बोनेट। इस अमोनियम क्लोराइड और सोडियम बाइकार्बोनेट को रोटरी फिल्टर प्रेस में लाया जाता है। रोटरी फिल्टर प्रेस से अमोनियम क्लोराइड को फिल्टर कर लिया जाता है और उसको हम लोग जो है फिर एन एच थ्री स्टील में डालते हैं। यहाँ से फिर एन एच थ्री स्टील से क्या किया जाता है ना, अमोनिया को रिकवर कर लिया जाता है। अमोनिया को रिकवर करने के लिए स्लैकर से हम लोग जो है लाइम का यूज करते हैं। लाइम और अमोनियम क्लोराइड आपस में रिएक्शन करके आपको अमोनिया रिकवर मतलब फिल्टर करके अमोनिया दे देता है। अब जब भी अमोनिएशन टावर में अमोनिया की जरूरी पड़ता है तो हम लोग वापस इसी अमोनिया को combine N H three steel से लेकर अमोनिएशन टावर में डालते हैं, इधर से अमोनिया को, ठीक है। अमोनिया यहाँ से आपने डाल दिया, आपको प्रोडक्ट जो है आ, मिल जाएगा। यहाँ से यहाँ से क्या क्या निकलता है मेरे दोस्त, यहाँ से आपको मिलता है N H four O H minus, ठीक है, और क्या मिलता है H C O three minus. ये सबको कहाँ भेजते हैं, कार्बोनेटिंग टावर में। कार्बोनेटिंग टावर में आपको सी ओ टू से रिएक्शन करने के बाद क्या मिलता है, N H four C L minus और इसके साथ में N H C O three, ठीक है। इस सबको हम लोग रोटरी फिल्टर में भेजते हैं। रोटरी फिल्टर से N H four C L minus को फिल्टर कर लिया जाता है। सोडियम बाइकार्बोनेट को कैल्सिनार में भेजा जाता है। कैल्सिनार में क्या करते हैं हम लोग, हीट प्रोवाइड करते हैं, इतना हीट देते हैं कि वो डिकम्पोज ना हो जाए, ठीक है। और सोडियम बाइकार्बोनेट हीट पाके ब्रेक हो जाता है। ब्रेक होके आपको क्या क्या देता है, तो सोडियम कार्बोनेट जो कि soda ash है और इसके साथ में थोड़ा सी ओ टू और एच टू ओ भी देता है। सी ओ टू एच टू ओ को गैस वेपर बना के उड़ा दिया जाता है और इसको वाटर कूलर में अगेन हम लोग ऐड करते हैं। वाटर कूलर में ऐड करते हैं क्योंकि यहाँ पे हीट देते हैं तो अपना soda ash जो है गर्म रहता है, इसको ठंडा करके पैक करके बाजार में सेल कर देते हैं हम लोग। ये था पूरा आपका Solvay process. आई होप आपको अच्छा से समझ में आया होगा। अब हम लोग देखेंगे नेक्स्ट है प्रोसेस डिस्क्रिप्शन, आप लोग पढ़ सकते हैं, जिसको आ, लिखने में दिक्कत है वो यहाँ से आप प्रोसेस डिस्क्रिप्शन ले सकते हैं। ये आपका ओवरऑल प्रोसेस डिस्क्रिप्शन है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। major engineering problem में डेवलपमेंट ऑफ कैल्सिनिंग इक्विपमेंट, इसमें प्रॉब्लम होता है। इकोनॉमिक बैलेंस ऑफ दो दो टावर है, उसकी डिजाइनिंग में बहुत प्रॉब्लम आता है। अमोनिया को रिकवर करने में बहुत कॉस्ट चला जाता है। इसके वेस्ट जो डिस्पोज करते हैं उसमें दिक्कत है। प्लांट मॉडर्नाइजेशन में दिक्कत है। तो ओवरऑल मेरा लेक्चर खत्म हुआ। मेरे लेक्चर को बनने के लिए धन्यवाद। अगर लेक्चर अच्छा लगे तो कमेंट जरूर कीजिए।